दोस्तों जैसा कि हम सबको पता है भी 1 जुलाई 2021 से इनकम टैक्स की नई सेक्शन 194Q लागू होने जा रही है और उस सेक्शन में है क्या और उस सेक्शन की एंट्री हम Tally Prime सॉफ्टवेयर में कैसे करेंगे, कैसे उस अगे इनवॉइस के अगेंस्ट में हमारी TDS की रिटर्न तैयार होगी। तो इससे पहले कि हम Tally Prime सॉफ्टवेयर में इसकी एंट्री करके देखें, एक बार हम उस रूल को पढ़ लेते हैं। तो दोस्तों 194Q ये रूल कहता क्या है भी, ये जो रूल है भी आपको पता है भी 1 अक्टूबर 2020 को एक रूल हमारे पास आया था 206 सबसेक्शन 1H का, जिसका था टीसीएस ऑन सेल का। अब उस कंडीशन में क्या था, जो सेलर है वो अपने बायर्स का 0.1% के हिसाब से अभी तक जो टीसीएस इनवॉइस में लगा के दे रहा था। और 194Q अगर हम कहें तो इससे मिलता जुलता सेक्शन है, या यूं कह सकते हैं भी ये 206 सबसेक्शन 1H का अपोजिट है। अपोजिट का मतलब पहले तो जो सेलर वो बायर का टीसीएस काटता था, लेकिन अब इस कंडीशन में 194Q की कंडीशन में, सेक्शन की कंडीशन में जो बायर्स है वो अपने सप्लायर्स का 0.1% के हिसाब से TDS काटेगा। अब बात आती है भी TDS काटने की कंडीशन क्या थी, क्या है, और टीसीएस की कंडीशन क्या थी। तो टीसीएस की भी कंडीशन यही थी भी जो प्रीवियस ईयर में जो सेलर TDS काट रहे हैं उस सेलर की प्रीवियस ईयर में दो टर्नओवर है उसकी 10 करोड़ से ज़्यादा की रहनी चाहिए थी, और ये जिस पार्टी का, जिस बायर्स का वो टीसीएस कलेक्ट कर रहे हैं उनके साथ 50 लाख रुपए की ज़्यादा की ट्रांजैक्शन हो चुकी हो। और यही अब बायर्स की कंडीशन में TDS काटने की कंडीशन में भी यही सेम दो कंडीशन लागू होगी, यानी कि जो बायर्स TDS काटेगा अपने सप्लायर्स का, तो बायर्स के भी ये दो कंडीशन लागू होती है। पहली कंडीशन जी उसकी प्रीवियस ईयर फाइनेंशियल ईयर 2020-21 में जो टर्नओवर है वो 10 करोड़ से ज़्यादा की हो, और सेकंड कंडीशन वो अपने सप्लायर्स के साथ 50 लाख रुपए की ज़्यादा की ट्रांजैक्शन 1 जुलाई 2021 तक या इससे पहले कर चुके हों। क्योंकि दोस्तों ये 194Q का जो सेक्शन है पहले ये 1 अप्रैल 2021 से लागू होना था, लेकिन ये लॉकडाउन की वजह से इसको पोस्टपोन करके अब इसको 1 जुलाई 2021 से लागू किया जा रहा है। तो दोस्तों अब बात आती है भी क्या टीसीएस भी कटेगा और बायर्स को TDS भी काटना पड़ेगा। तो यहाँ पर सबसे बड़ी कंफ्यूजन है। तो अगर आप बायर हो, यानी कि आप माल परचेज करने वाले हो, आपकी प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर 2021 में टर्नओवर है जो 10 करोड़ से ज़्यादा की है, और जिस सप्लायर्स के साथ आप ट्रांजैक्शन कर रहे हो पर्टिकुलर एक एक पार्टी के साथ आपकी जो 50 लाख की जो ट्रांजैक्शन है वो 1 जुलाई 2021 से पहले की हो चुकी है, तो आपको 0.1% के हिसाब से TDS काटना पड़ेगा। और इसकी जो एग्जम्पशन लिमिट है वो 50 लाख रुपए ही है। टीसीएस के अंदर भी ये 50 लाख ही है और ये TDS की कंडीशन में भी 50 लाख ही है। तो 50 लाख के ऊपर की जो अमाउंट आप कवर की उसके ऊपर 0.1% के हिसाब से TDS आपको काटना है।
अगर आपकी जो टर्नओवर है वो 10 करोड़ से कम है लेकिन आपका जो सप्लायर्स है उसके 10 करोड़ से प्रीवियस फाइनेंशियल में ज्यादा है तो वो आप पे टीसीएस काटेगा, आपको TDS काटने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपकी प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में 10 करोड़ से टर्नओवर है जो कम है। अगर आपकी ज्यादा है तो आपको अपने जो सप्लायर्स है उसको ये मना करना होगा भी आप टीसीएस मत काटिए, हम आपका यहाँ से TDS डिडक्ट करके गवर्नमेंट को डिपॉजिट करवा देंगे। यानी कि कहने का मतलब ये होगा भी गवर्नमेंट के पास दोनों में से किसी एक साइड की तरफ से 0.1% के हिसाब से टैक्स है जो जाना चाहिए। और अब हम बात करते हैं Tally Prime सॉफ्टवेयर में 1 जुलाई के बाद में अगर इस टाइप का इनवॉइस आपके पास आता है तो हम Tally Prime सॉफ्टवेयर में इसकी एंट्री कैसे करेंगे, कैसे हम ऑटोमेटिक इसका TDS डिडक्ट होना चाहिए, किस तरीके से इसकी जर्नल एंट्री बननी चाहिए और क्या इसका TDS 26 क्यू रिटर्न तैयार होनी चाहिए, और आपको एंट्री करने से पहले, लेजर क्रिएट करने से पहले कौन कौन से फीचर्स को भी Tally Prime सॉफ्टवेयर में इनेबल करना होगा। तो इसलिए इस वीडियो को आप पूरा एंड तक कंप्लीट देखना, क्योंकि अगर आपने कोई भी स्टेप इस वीडियो को स्किप कर दिया या कोई भी फीचर्स आपने सही प्रॉपर तरीके से इनेबल नहीं किया तो हो सकता है आपका TDS की एंट्री प्रॉपर सही तरीके से ना हो और आपकी जो रिटर्न है वो भी अच्छी तरीके से ना बन पाए। तो दोस्तों मैंने एक यहाँ पर एक बिल्कुल डम्मी कंपनी क्रिएट करी है सिर्फ आपको दिखाने के लिए, और बाद में आपको मैं सारे लेजर्स नई कंपनी क्रिएट करके और किस तरीके से एंट्री होगी, कौन कौन से लेजर तैयार करने होंगे ये आपको बताऊंगा। और इसमें मैंने एक ट्रांजैक्शन कर रखी है, सबसे पहले आपको मैं वो ट्रांजैक्शन दिखा देता हूँ। एक ये डमी Purchase Invoice मैंने बनाया है, पार्टी का आइटम मैंने 1 ली हुई है और ये आप देख रहे हो यहाँ पर अठहत्तर लाख और पिचहत्तर हजार रुपये की इनवॉइस की वैल्यू है। अब जो हमारी कंडीशन है 50 लाख रुपए के ज़्यादा की ट्रांजैक्शन वो तो एक इनवॉइस में क्लियर हो चुकी है, तो इसका मतलब अब ऊपर की जो अमाउंट बच गई 50 लाख रुपए की ऊपर की ज़्यादा यानी कि अट्ठाईस लाख पिचहत्तर हजार रुपये, उसके ऊपर TDS है जो 0.1% के हिसाब से डिडक्ट होना चाहिए। वो हुआ कि नहीं हुआ वो भी आपको मैं दिखा देता हूँ एक बारी। इसके लिए हम TDS रिपोर्ट को देखेंगे, डिस्प्ले पर जाएंगे, स्टेशनरी रिपोर्ट पर हम जाएंगे और TDS रिपोर्ट पर जाएंगे और अब फॉर्म 26Q देखेंगे तो आप देख रहे हो यहाँ पर जो असेसेबल वैल्यू है वो अट्ठाईस लाख पिचहत्तर हजार रुपये है और इसके ऊपर अट्ठाईस सौ पिचहत्तर रुपये का टैक्स ही डिडक्टेबल हुआ है। तो ये कैसे हुआ है इसके लिए आपको इस वीडियो को एंड तक कंप्लीट देखना होगा, इस वीडियो का कोई भी स्टेप स्किप किए बगैर, क्योंकि काफी सारे फीचर्स है जो आपको इनेबल करने पड़ेंगे, वो बाय डिफॉल्ट Tally सॉफ्टवेयर आपको इनेबल करके देता नहीं है, जो आपको खुद को करने पड़ेंगे। कौन कौन से फीचर है वो भी हम जानेंगे।
तो दोस्तों वीडियो सारी प्रैक्टिकली रहने वाली है, इसलिए इस वीडियो को आप अच्छी तरीके से जरूर देखिएगा। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो जरूर लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना। अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो चैनल को भी आप सब्सक्राइब जरूर कर लेना, साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कीजिएगा ताकि हमारी आने वाले इसी टाइप की और नई नई और प्रैक्टिकल वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और आप सभी दोस्तों का हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे एक कंपनी तो क्रिएट कर ली है, लेकिन अभी इसमें किसी टाइप की ना तो मैंने कोई लेजर क्रिएट किया है और ना ही कोई वाउचर की एंट्री करी है। सारे एंट्री और सारे वाउचर जो लेजर बनाने हैं, सारे फीचर्स इनेबल करने, वो सारे आपके सामने मैं लाइव करने वाला हूँ। और हम ये जो हमारी कंपनी है जिसका नाम है भावना ट्रेडर्स, हम इसी को हम यही मान के चल रहे हैं कि हमारी जो प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर 2020-21 की टर्नओवर है वो हमारी 10 करोड़ से ज़्यादा की है। और ये एक इनवॉइस हमारे पास आया है सुमित एंड कंपनी का, और इसकी वैल्यू है वो 75 लाख रुपए की है। अब आइटम एक भी हो सकती है, आइटम आपके पास 10 भी हो सकती है। फॉर हमें एग्जांपल समझने के लिए इनवॉइस को हमने तैयार किया हुआ है। अभी अगर आपके पास में इन्वेंट्री आपको करनी पड़े इनवॉइस को देख के तो हम किस तरीके से करेंगे। तो अब यानी कि हमारी दोनों कंडीशन यहाँ पर लागू हो रही है, तो हम इसका मतलब हम सुमित एंड कंपनी का 0.1% के हिसाब से TDS डिडक्ट करना है, क्योंकि अब इसके ऊपर टीसीएस तो लग के आया नहीं है, क्योंकि हमने टीसीएस पार्टी को पहले ही मना कर दिया था आप हमारे पे टीसीएस एप्लीकेबल मत कीजिए, हम यहाँ से आपका TDS है जो डिडक्ट कर लेंगे। चलो शुरू करते हैं Tally Prime में इसकी एंट्री को। तो भावना ट्रेडर्स, तो सबसे पहले हमें कंपनी क्रिएट करने के जस्ट बाद कोई भी लेजर या वाउचर हमें कोई क्रिएट नहीं करना है, उससे पहले कुछ फीचर्स हमें इनेबल करने पड़ेंगे। तो सबसे पहले हम F11 प्रेस करेंगे और F11 प्रेस करेंगे तो आपको यहाँ पर इस टैक्सेशन में जीएसटी और TDS इन दोनों ऑप्शन को इनेबल करना है। सबसे पहले हम जीएसटी को देखेंगे तो जीएसटी के अंदर आपको एप्लीकेबल डेट और आपका जीएसटी नंबर वगैरह सब कुछ आपको यहाँ पर फिलअप करना है। तो मैं एक बार जीएसटी नंबर को यहाँ पर स्किप कर रहा हूँ और उसके बाद बारी आती है हमारी TDS की। तो TDS को भी हम यस करेंगे और उसके बाद यहाँ पर आपको अपना टेन नंबर देना है जो आपके पास कंपनी का है। तो मैं यहाँ पर एक बार दे देता हूँ। और उसके बाद में ये डिडक्टर टाइप, यानी कि जो भावना ट्रेडर्स की कंपनी है वो किस टाइप की डिडक्टर है, इंडिविजुअल है, एचयूएफ है, कोई कंपनी है या कोई गवर्नमेंट अथॉरिटी है, क्या चीज़ है। तो मैं इसको इंडिविजुअल एचयूएफ मान के चल रहा हूँ। और उसके बाद में यहाँ पर डिडक्टर ब्रांच डिवीजन, आप सारा इंफॉर्मेशन आप इनकम टैक्स के हिसाब से यहाँ पर डाल सकते हो। और उसके बाद में सबसे इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन जो रहने वाली है यहाँ पर वो यही है बी रेट एग्जाम्पशन डिटेल्स, आपको इस ऑप्शन को यस करना है।
सबसे पहले तो, और उसके बाद में आपको इंटर प्रेस करते हुए इस विंडो को सेव कर देना है। अब यहाँ तक तो था हमारा जीएसटी और TDS को इनेबल करना। अब हमें को एक TDS की नेचर ऑफ क्लास हमें क्रिएट करनी पड़ेगी। तो इसके लिए हम वापस क्रिएट पर जाएंगे और क्रिएट पे जाने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा स्ट्रेचरी मास्टर में TDS नेचर ऑफ पेमेंट का। हमें इस पर इंटर प्रेस करना है और यहाँ पर अब हमें एक नई नेचर ऑफ क्लास तैयार करनी है। अब जो नेचर जो नया सेक्शन लागू हो रहा है उसका नाम है B TDS on purchase of goods, यानी कि ये अब नया सेक्शन लागू हो रहा है। अब इसका सेक्शन है जो वो है 194Q और इसका जो पेमेंट कोड रहेगा वो 94Q रहने वाला है। अब उसके बाद में आपको इन ट्रांसपोर्टर कैटेगरी को आपको नो रखना है, सॉफ्टवेयर रॉयल्टी को भी आपको नो रखना है। अब उसके बाद में बारी आएगी यहाँ पर विद पेन नंबर, यानी कि जो TDS का काटने का जो रेट है वो क्या है, विद पेन है 0.1% और विदाउट पेन की कंडीशन में ये 5% रहेगा। और अब उसके बाद में आपको करना क्या है, एक ऑप्शन यहाँ पर आपको दिखाई देगा मोर डिटेल्स का, यहाँ पर इस साइड में ये मोर डिटेल्स, इस पर आपको क्लिक करना है और TDS डिटेल को इंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर भी आपको ये सारी इंफॉर्मेशन देनी पड़ेगी, या चाहो आप इसको भी ये पहले सेव कर सकते हो। इसके बाद हम यहाँ पर लिखेंगे ये इसकी जो एग्जाम्पशन लिमिट है वो 50 लाख रुपए की है, ये 50 लाख रुपए की, और हम इसको एक्सेप्ट करेंगे। ओके, इसके बाद सबसे पहले हम सभी लेजर अब क्रिएट करने पड़ेंगे। लेजर क्रिएट करने के लिए जैसे कि हमारे पास ये इनवॉइस है, सुमित एंड कंपनी से हमने परचेज किया है, तो सुमित एंड कंपनी का भी हमें लेजर क्रिएट करना पड़ेगा। तो सबसे जल्दबाजी हम जल्दी जल्दी से लेजर क्रिएट कर लेते हैं सुमित एंड कंपनी का। तो ये हमारे सप्लायर्स है, तो अंडर सैंड्री क्रेडिटर में रहेंगे। अब उसके बाद में ये ऑप्शन रहेगा स्ट्रेची डिटेल में, तो इज TDS डिटेक्टेबल, इसको आपको यस करना है। जैसे हम यस करेंगे तो अब ये हमें इंफॉर्मेशन देनी है भाई सुमित एंड कंपनी है वो किस टाइप की डिडक्टी है। तो हम ये मान के चल रहे हैं इंडिविजुअल रेजिडेंस रखना है, आपको नॉन रेजिडेंस नहीं रखना है। और उसके बाद में ये ऑप्शन आपको मिलेगा भी TDS detect in same voucher, तो इसको आपको नो रखना है, सेम वाउचर में हमें नहीं रखना। और उसके बाद में यूज एडवांस TDS एंट्रीज, इस ऑप्शन को आपको यस करना है। और जैसे हम यस करेंगे तो कुछ इस तरीके की ये एक विंडो हमारे सामने ओपन होगी और इसको हम यहाँ पर रखेंगे इग्नोर सरचार्ज एग्जम्पशन लिमिट, इस ऑप्शन को यस करना है। और यस करने के बाद में आपको इग्नोर इनकम टैक्स लिमिट इसको एप्लीकेबल करना है। और एप्लीकेबल करने के बाद आपको ये ऑप्शन दिखाई देगा जो अभी हमने नेचर ऑफ क्लास, जो TDS की क्लास हमने तैयार करी थी TDS on purchase of goods, इसको यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है।
और इंटर प्रेस करते हुए अब आपको इस लेजर को, अब इसके अंदर आपको पेन नंबर डालना कंपलसरी है और यहाँ पर ये स्पष्ट रूप से लिखा हुआ भी है PAN is mandatory for e return should be ten characters, यानी कि जो दस कैरेक्टर्स का जो पेन नंबर है वो आपको यहाँ पर देना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैंने पेन नंबर डाल दिया है और इसको मैं सेव करूँगा। अब उसके बाद में ये तो था हमारा सप्लायर्स का लेजर। अब उसके बाद हमें परचेज का भी लेजर तैयार करना है। तो परचेज जैसे कि हमारे पास अठारह परसेंट की परचेज है तो हम एक बार भी G S T eighteen percent purchase का लेजर हमने तैयार कर लिया है। अंडर में ही रहेगा परचेज काउंट और परचेज काउंट में जीएसटी तो एप्लीकेबल रहेगी रहेगी, टाइप ऑफ सप्लाई में आपको गुड्स करना है और उसके बाद में TDS को भी एप्लीकेबल करना है। और एप्लीकेबल करने के बाद में आपको लिस्ट ऑफ नेचर पेमेंट, जो TDS ऑफ नेचर पेमेंट हमने क्रिएट करी है उसको सिलेक्ट करना है। उसके बाद में सीजीएसटी टैक्स भी रहेगा, ये ड्यूटीज एंड टैक्सेस में रहेगा और ये टाइप ऑफ ड्यूटी टैक्स में जीएसटी और सीजीएसटी है तो सेंटर का टैक्स रहेगा और TDS आपको इस पे भी एप्लीकेबल करना है, ये ध्यान रखना आपको एप्लीकेबल, और ये TDS on purchase of goods को सेलेक्ट करना है। उसके बाद में ये एसजीएसटी टैक्स का लेजर, जीएसटी, स्टेट टैक्स और उसके बाद में TDS को एप्लीकेबल करना है और TDS ऑफ परचेज की क्लास भी सेलेक्ट करनी है। तो ये हमारे हो गए लेजर सारे क्रिएट। अब हमें एक स्टॉक आइटम भी क्रिएट करनी है जो इनवॉइस में मैंने यहाँ पर प्रैक्टिकल के लिए आइटम ए के नाम से एक स्टॉक आइटम क्रिएट करी हुई है। तो हम स्टॉक आइटम पर जाएंगे और यहाँ पर भी एक बार हम आइटम ए बना लेते हैं और यूनिट इसके हम पीसेस में रखेंगे और उसके बाद में जीएसटी भी एप्लीकेबल है और उसके बाद में हम इसको टैक्सेबल करते हुए जीएसटी अठारह परसेंट यहाँ पर डाल देंगे। अब यहाँ तक की सारी हमारी प्रक्रिया बन चुकी है और अब हमें एक लेजर और बनाना पड़ेगा जो हमारी लायबिलिटीज है TDS की। इसके लिए हम क्रिएट पर जाएंगे, लेजर पर जाएंगे और रहेगा TDS ऑन, या आप अपने सेफ्टी के लिए रख सकते हो one nine four Q TDS on goods purchase, ताकि आपको पता रहे। और ये हमारा रहेगा ड्यूटीज एंड टैक्सेस में। और अब इसका जो यहाँ पे रहेगा ड्यूटीज एंड टैक्सेस वो हम रखना है TDS. TDS करेंगे तो TDS on purchase of goods को सेलेक्ट करेंगे और इसको हम मेंटेन बिल बाय बिल को आपको ऑप्शन को यस रखना है। इंटरप्रेस करते हुए इस विंडो को करेंगे सेव। तो इस तरीके से ये सारे लेजर हमारे क्रिएट हो गए हैं। अब हम जर्नल वाउचर की एंट्री हम करके देखेंगे। वाउचर पे हम जाएंगे और हम करेंगे यहाँ से परचेज वाउचर को सिलेक्ट। अब परचेज वाउचर, अब इसमें से आपको वाउचर की सीरीज को भी हम मैनुअली कर लेते हैं। अल्टर पे हम जाएंगे, वाउचर टाइप पे जाएंगे और परचेज, इसमें से हम ऑटोमेटिक को हम कर देंगे यहाँ से मैनुअल।
और उसके बाद में वापस वाउचर पे आते हैं, परचेज पे आएंगे। अब ये जो हमारे पास इनवॉइस आया, इसका इनवॉइस का नंबर है 1451 और ये 1 जुलाई का इनवॉइस है, तो 1451 यहाँ पर भी डाल देंगे। अब पार्टी अकाउंट में सुमित एंड कंपनी को सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद में ये पार्टी डिटेल्स को भी हम स्किप करेंगे और आइटम ए जो हमने सिलेक्ट करी है। अब इसकी जो वैल्यू है, क्वांटिटी है इसकी एक, और इसकी जो टैक्सेबल वैल्यू है वो है तिरसठ लाख पचपन हज़ार नौ सौ बत्तीस रुपये और बीस पैसे। तो हम ये यहाँ पर डालेंगे, तो ये अमाउंट हम यहाँ पर भी लिख सकते हैं तिरसठ लाख पचपन हज़ार नौ सौ बत्तीस रुपये और बीस पैसे। और हमने जो परचेज का लेजर अभी जो क्रिएट किया था वो यहाँ पर आ जाएगा। और अब हमें यहाँ पे देखना है ये जो TDS नेचर ऑफ पेमेंट की जो क्लास है अब यहाँ पर आपकी आ गई है, वो इस इनवॉइस में ऑटोमेटिक आ जाएगी। तो अब सबसे पहले आपको क्या करना है, ये जो वैल्यू है जो हमने ऊपर वैल्यू डाली है इसमें से 50 लाख रुपए हमें माइनस करने हैं, क्योंकि 50 लाख रुपए की तो एग्जाम लिमिट या 50 लाख के ऊपर की अमाउंट से TDS डिडक्ट होगा। तो हम इसमें से 50 लाख को माइनस करेंगे तो तिरसठ लाख पचपन हज़ार नौ सौ बत्तीस रुपये बीस पैसे माइनस पचास लाख, तो यानी कि तेरह लाख पचपन हज़ार नौ सौ बत्तीस रुपये और बीस पैसे। तो इसकी वैल्यू हम यहाँ पर डाल देंगे और यहाँ पर हम सेलेक्ट कर देंगे इसको तेरह लाख पचपन हज़ार। और यहाँ पर टैक्स की कैलकुलेट हम यहाँ पर देंगे परचेज टैक्सेबल, और उसके बाद में हम टैक्स लगाएंगे सीजीएसटी टैक्स। तो अब यहाँ तक टैक्स के ऊपर भी आपका TDS एप्लीकेबल होगा। अब यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना है क्योंकि जो एग्जाम्पशन लिमिट है वो अपने पहले डाल दी है। और उसके बाद में एसजीएसटी टैक्स, यहाँ पर भी जितनी वैल्यू आ रही है उसको उतना ही रखना है। तो इस तरीके से आप देख रहे हो इनवॉइस की जो ये टोटल वैल्यू है वो पिचहत्तर लाख रुपए बन चुकी है और ये हमारे पास इस इनवॉइस में भी ये पिचहत्तर लाख ही है। और हम इसको करेंगे सेव। इस वाउचर को हमको करना पड़ेगा यहाँ पर, आपको ये ध्यान रखना है इसका मेंटेनेंस पार्टी का जो बिल बाय बिल डिटेल है वो आपको यहाँ पर यस रखना है। आपको मैं दिखा देता हूँ, ये जो ऑप्शन आपका आ रहा है बिल बाय डिटेल, इसको आपको यस रखना है और इसको हम करेंगे एक्सेप्ट। तो इस तरीके से ये परचेज की एंट्री हमने कर दी है। तो हम एक बार TDS की रिटर्न को देखेंगे। एंट्री करने के बाद में डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स पर जाएंगे, स्टेशनरी रिपोर्ट्स पर जाएंगे और TDS रिपोर्ट पर जाएंगे। तो अभी आप देख रहे हो जो ऊपर की जो अमाउंट थी पिचहत्तर लाख रुपए इनवॉइस था, पिचहत्तर लाख में से पचास लाख की एग्जाम्स लिमिट हमने हटा दी है, तो अब पच्चीस लाख रुपए रहेगा। अब पच्चीस लाख के ऊपर जीरो पॉइंट वन परसेंट के हिसाब से ये पच्चीस सौ रुपए का जो टैक्स है वो डिडक्ट हो गया है। तो अभी आपने देख रहे हो ये TDS की रिटर्न प्रॉपर सही तरीके से तैयार हुई नहीं है, क्योंकि अभी तक आपने यहाँ पे TDS डिडक्टेबल, अब ये डिडक्ट हुआ नहीं है, डिडक्टेबल है, यानी कि पच्चीस सौ रुपये आपको टैक्स काटना है।
तो अगर हम इसकी बैलेंस शीट एक बार देखें तो बैलेंस शीट में अभी तक हमारी कोई भी लाइबिलिटी आपको नहीं दिखेगी ड्यूटीज एंड टैक्सेस में, केवल आपको सीजीएसटी टैक्स और एसजीएसटी टैक्स की वैल्यू ही नजर आ रही है। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक जर्नल एंट्री करनी पड़ेगी, वो भी ऑटोमेटिक होगी, आपको करना कुछ नहीं है उसमें। जीएसटी रिपोर्ट पर जाएंगे, TDS रिपोर्ट पर जाएंगे, छब्बीस क्यू पर जाएंगे और उसके बाद में आपको यहाँ पर ये देखने को मिलेगा। अब इसमें आपको करना क्या होगा, अगर आपकी TDS की एंट्री करनी है तो आपको ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलेगा TDS डिडक्शन का। आप एल्ट जे यूज कर सकते हो। जैसे हम TDS डिडक्शन पर क्लिक करेंगे तो आपको टिल डेट एक जुलाई आएगा, पार्टी के नेम यहाँ पे सुमित एंड कंपनी का नाम है जो ऑटोमेटिक आ जाएगा। उसके बाद में nature of payment TDS on purchase of goods जो हमने नेचर ऑफ पेमेंट तैयार करी थी, और उसके बाद में ड्यूटीज एंड लेट का जो टैक्स का जो लेजर है TDS का जो हमने बनाया था one nine four Q TDS on goods purchase, ये अंडर में ड्यूटीज एंड टैक्सेस था। एंटर प्रेस करेंगे तो आप देख रहे हो ये जर्नल एंट्री ऑटोमेटिक पास हो गई है और इस वाउचर को आप सेव करोगे तो जैसे आप सेव करोगे तो आप अभी देख रहे हो यहाँ पर हमारी जो वैल्यू है पहले तो डिडक्टेबल में आ रही थी, अब ये डिडक्ट हो चुकी है। और अब हम अगर इसकी बैलेंस शीट जाके देखेंगे तो ये बैलेंस शीट में हमारी जो लायबिलिटी है अब वो पच्चीस सौ रुपये आप देख रहे हो यहाँ पर क्रिएट हो गई है, यानी कि अब ये पच्चीस सौ रुपये हमें डिपॉजिट करवाना है। अगर हम पार्टी का लेजर देखें तो लेजर देखने के लिए हम डिस्प्ले पर जाएंगे, अकाउंट्स बुक पर जाएंगे और लेजर पर जाएंगे। अगर हम सुमित एंड कंपनी का लेजर अगर हम यहाँ से देखेंगे तो आप देख रहे हो यहाँ पर पिचहत्तर लाख रुपए की तो इनवॉइस वैल्यू थी और उसके बाद में ये पच्चीस सौ रुपये जो TDS है यहाँ पर हमने डिडक्ट कर लिया है एक जर्नल एंट्री के साथ में। तो इस तरीके से अब जो इसका पेमेंट हमें करना पड़ेगा इस इनवॉइस के अगेंस्ट में वो चौहत्तर लाख सतानवे हजार पाँच सौ रुपये की पेमेंट करनी पड़ेगी। और अब हम बात करते हैं उन फीचर्स की जो आपके पास मतलब एप्लीकेबल नहीं होंगे। कौन कौन से नहीं होंगे, सबसे पहले आपको मैं दिखा देता हूँ। अल्टर पे हम जाएंगे, लेजर पे जाएंगे। भी जब भी आप पार्टी का लेजर क्रिएट करोगे तो ये दो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं, ये आपके पास में हो सकता है इनेबल आपको ना शो। अब ये ना शो होने का कारण क्या है, आपको ये इसी विंडो पे रहते हुए F12 प्रेस करना है और F12 प्रेस अगर आप करोगे तो आपको यहाँ से TDS डिटेल में प्रोवाइड TDS डिटेल इन फीचर्स को आपको यस कर लेना है। जैसे आप उनको यस कर लेते हो तो आपको जब आप पार्टी के लेजर क्रिएट करोगे तो वहां पर आपको ये सारा जो लेजर की इंफॉर्मेशन है ये शो करना शुरू कर देगा। अदरवाइज आपके पास जैसे कि मैं यहाँ से अगर इसको नो करता हूँ, मैं आपको मैं दिखा देता हूँ, जैसे कि इसको मैंने यहाँ से नो कर दिया तो आप देख रहे हो पार्टी के लेजर में वो सारा डिटेल है जो हट गया यहाँ से। तो इसलिए आपको F12 प्रेस करना है, प्रोवाइड TDS डिटेल को यस करना है और इनको भी यस करना है।
अगर यस करोगे तो ये इन्फॉर्मेशन आपके सामने आ जाएगी। और इस तरीके से जैसा कि हमने इस एंट्री में वीडियो में सीखा है भी परचेज वाउचर की एंट्री को कैसे करना है, तो इस तरीके से हम एंट्री कर सकते हैं और उसका TDS भी डिडक्ट कर सकते हैं। अब अगर आपके Purchase Invoice पे टीसीएस अलग कैसे आता है और उसकी एंट्री हम कैसे करेंगे, वो तो उसका वीडियो मैंने 2-3 वीडियो हमारे चैनल पे हमने ऑलरेडी बना के अपलोड किए हुए हैं, तो आप उनको भी देख सकते हो। तो दोस्तों अगर आज की वीडियो आपको नॉलेजेबल लगी हो, वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो, तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक देके जरूर जाना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ।